Shivpur में कलेक्टर संजय कुमार के ट्रांसफर की अफवाहों पर क्या बोले बीजेपी और आम आदमी पार्टी नेता? खबर कराहल से है, जहाँ पदभार संभालते ही श्योपुर कलेक्टर संजय कुमार ने कई काले कारनामों से पर्दे उठाना शुरू किया और शासकीय जमीनों के रिकॉर्ड खंगालना शुरू किया। जनपदों के भ्रष्टाचार में लिप्त अधिकारी कर्मचारियों की कुंडली बनने लगी है थी कि जिले के सारे माफिया और साठगांठ वाले अधिकारी सकते में आ गए। कलेक्टर का ट्रांसफर करवाने के लिए दिल्ली भोपाल के चक्कर लगाने लगे हैं, लेकिन सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि वहाँ उनकी दाल नहीं गली। कुछ ना कर पाए तो अफवाह ही फैला दी कि कलेक्टर को भोपाल तलब किया गया और उनका ट्रांसफर सचिवालय में कर दिया। जब जानकारी प्राप्त की गई तो पता चला कि कलेक्टर निजी कार्य के लिए एक दिन भोपाल गए थे। इन सारी अफवाहों पर आप ब्लॉक अध्यक्ष विनोद शर्मा ने विराम लगाते हुए कहा कि जो चोर उन्हें कलेक्टर बुरे लग रहे हैं, कलेक्टर ने दलाल टाइप के नेताओं की दुकान बंद कर दी। वहीं भाजपा नेता महेश भारद्वाज ने भी कलेक्टर की तारीफ करते हुए कहा कि ऐसे कलेक्टर हर जिले में होने चाहिए जिन्होंने आते ही भ्रष्टाचारियों पर लगाम कस दी है और रोज नए नवाचार देखने को मिल रहे हैं।
श्योपुर कलेक्टर संजय कुमार जी के बारे में जो अफवाहें उड़ाई जा रही हैं कि उनका ट्रांसफ़र हो गया है, आज मिलके जानेंगे। हमारे साथ भाजपा नेता कराल से हमारे साथ जुड़े हैं। जी सर, क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम महेश भारद्वाज और मैं पूर्व सांसदपति रहा हूँ।
सर दो तीन चार दिनों से सर एक खबरें चल रही हैं कि कलेक्टर को भोपाल तलब किया गया है, भोपाल में उनका सचिवालय में ट्रांसफ़र कर दिया गया है, ऐसी सोशल मीडिया पर खबरें सर चल रही हैं और कहीं ना कहीं सर हम देख जो छवि है वो दाग धूमिल हो रही है।
और
क्या कहते हैं सर इस बात पर?
देखिए, कलेक्टर साहब बहुत अच्छे हैं और मैं मानता हूँ कि जो अफवाहें जो दो तीन दिन से पेपरों में, मीडिया में जो वो उड़ाई जा रही हैं, वो चल रही हैं, इस प्रकार से कलेक्टर साहब को जो भेजा है तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने और माननीय हमारे सांसद जी माननीय नरेंद्र सिंह तोमर साहब ने और हमारे प्रदेश के गृह मंत्री जी ने कुछ ही सोच विचार के ऐसे कलेक्टर को श्योपुर में विकास की गंगा बहाने के लिए भेजा है। तो उनको सबको पता है कि ये कलेक्टर साहब बहुत अच्छे हैं और कलेक्टर साहब जब से आए हैं, जब से हमारे क्षेत्र में इस कदर का जो भ्रष्टाचार की जो जो उजागर हो रहे हैं, जो इस तरह से आ, हम मानते हैं कि पहले आ, हमारे दो साल पहले जो बाढ़ आई थी उसमें मुआवजा सरकार ने, हमारे मुख्यमंत्री ने दिया था, वो बहुत अच्छा मुआवजा दिया, लेकिन वहाँ तक नहीं पहुँच पाया। इन भ्रष्टाचारियों को लगाम कसने के लिए कलेक्टर साहब ने जो कार्रवाई कर रही है करी है, वो अभूतपूर्णीय है। और ऐसे ही हमारे कोई कार्यकर्ता कोई भाजपा का चोला पहन कर पहनकर और अगर ऐसे कलेक्टर साहब को अब्बा उड़ा रहे हैं या जो दलाल लोग उनके पीछे पड़ पड़े हुए हैं, ऐसा कहीं कलेक्टर साहब का दे नहीं है और भ्रष्टाचार का पे लगाम कसने का हमारे कलेक्टर साहब का ध्येय है। और श्योपुर में क्या मैं बताऊँ, पूरे हमारे पूरे अंचल में, हमारे आदिवासी ब्लॉक अंचल कराल में भी उनका इस तरह से दबदबा बन चुका है कि कर्मचारी हो, चाहे जनपद का कर्मचारी हो, चाहे हमारे राजस्व का कर्मचारी हो, चाहे हमारे शिक्षा विभाग का कर्मचारी हो। और मैं तो ऐसी आशा करता हूँ माननीय कलेक्टर साहब से कि हमारे अगर दे हमारे बच्चे, हमारे आदिवासी अंचल के बच्चों को शिक्षा के ऊपर अगर कलेक्टर साहब इस तरह से लगाम कसते हैं तो हमारे यहाँ के अंचल के विद्यार्थी पढ़ेंगे पूरे, और पढ़ा पढ़ाई से ही मैं मानता हूँ देश का विकास होगा। और इस तरह से कलेक्टर साहब, और पहले एक कलेक्टर साहब और मेरे संज्ञान में बात आई है कि कलेक्टर साहब माननीय राधेश्याम जुलानिया जी पहले यहाँ आए थे, तो दूसरी कड़ी में पहली बार संजय कुमार साहब ऐसे कलेक्टर आए हैं जो कि पूरे क्षेत्र में हर विभाग पे पूरे लगाम कसे हुए हैं और पूरे क्षेत्र में पूरा एक एक ही उसको मतलब एक ही बिंदु पे नहीं, मैं सारे बिंदुओं पे ये गिना सकता हूँ। मैं रात दिन वो पूरे दिन पेपर का, पेपरों के माध्यम से, आपकी मीडिया के माध्यम से देख रहा हूँ कि सब जगह उनका अंकुश है कहीं ना कहीं, और ब्लॉक में पूरे कलेक्टर में जा जाकर अपनी अपनी ऑफिसों का निरीक्षण कर रहे हैं। और इस तरह के कलेक्टर पहली बार हमारे गरीब आदिवासी ब्लॉक खंड में भी भ्रमण किया है। और हमारे उधर ये तुम्हारा जी आज तक के और चोर का गांव विजयपुर लगता है, तो विजयपुर के पूरा क्षेत्र वो कवर किए हुए हैं। विजयपुर में अभी पंचायत के सचिवों द्वारा भारी भरकम में भ्रष्टाचार अभी हुआ है। इस तरह से कलेक्टर साहब ने उजागर किया है। और ऐसे हम कलेक्टर साहब कठोर से कठोर ऐसे सचिवों पर, ऐसे जो निकम्मे कर्मचारी अधिकारी जो काम नहीं कर रहे हैं वो काम की जिज्ञासा लेते हुए, और साहब हमारे बहुत अच्छे हैं। और मैं तो ये मानता नहीं हूँ कि साहब कलेक्टर साहब ऐसे कहीं खराब कदम उठा रहे हैं, बहुत अच्छा काम है और कलेक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, कलेक्टर साहब के ट्रांसफ़र की लेकर सोशल मीडिया पे अफवाहें उड़ाई जा रही हैं। कुछ लोग निशाना साध रहे हैं कि कुछ दलालों को कलेक्टर साहब पसंद नहीं आ रहे हैं ज़िले में, तो कलेक्टर को हटा दिया जाना चाहिए। क्या कहते हैं सर आप इसको लेकर, हटा दिए जाने चाहिए क्या सर वो?
मैं विनोद शर्मा, आम आदमी पार्टी का ब्लॉक अध्यक्ष हूँ कराल से। और ये जो चल रहा है, बड़ी मुश्किल से एक आईएएस श्योपुर ज़िले को मिला है, जिसने सारे भ्रष्टाचार, सारे भूमाफिया और जो भी योजनाएं गरीबों के लिए चलाई जा रही थी वो सब क्या है कागज़ों में चल रही थी। सभी योजनाओं को धरातल पर पहुंचाने का कार्य किया है।
ऐसे जिला कलेक्टर को तो क्या है, पुरस्कृत किया जाना चाहिए। हमारे पंजाब में आम आदमी पार्टी और दिल्ली में आम आदमी पार्टी है, वहाँ देखिए हमें ऐसे कलेक्टरों की तो ज़रूरत वहाँ पे भी है और वहाँ ऐसे ही कलेक्टरों को बुलाया जा रहा है जो सारी योजनाओं को धरातल पर लाकर जनता से एक तरह से फ़ायदा दिलवा रहे हैं, योजनाओं को लाभ जनता को दिलवा रहे हैं, गरीबों तक उन योजनाओं को पहुँचाया जा रहा है। बड़े शर्म की बात है, मेरे सुनने में आ रहा है कि संजय कुमार जी कराल में एक अच्छे श्योपुर में ज़िले में एक अच्छे कलेक्टर का आना हुआ है और हकीकत में उनकी योजनाएँ काफ़ी लाभकारी साबित हो रही हैं। बाकी बड़े दुख का विषय है ये कि इस क्षेत्र के जो भ्रष्टाचारी नेता हैं, जो भूमाफिया हैं, वो उनको यहाँ से भगाना चाहते हैं। ठीक नहीं है ये।
क्या सर कार्रवाइयों को आज से आप प्रभावित हैं सर? जनपद हुआ, राजस्व हुआ, शिक्षा विभाग हुआ, सब पे कलेक्टर साहब ने एक जोरदार पकड़ बनाई है और चुन चुन के भ्रष्टाचारियों को ठिकाने लगाया जा रहा है।
बिल्कुल वही, जैसे ही इनका आना हुआ उस समय काफ़ी सभी विभागों की मीटिंगों का दौर चला। उन्होंने सभी अधिकारियों को हिदायत भी दी थी कि भाई काम करना चालू कर दें आप, अब बैठ के काम नहीं चलेगा। और वो कहते भी हैं कि मुझे संजय कुमार कहते हैं, तो गलत नहीं कह रहे वो। बाकी जितना भी काम उन्होंने किया है अभी तक कोई भी कलेक्टर नहीं कर पाया। कम समय में काफ़ी भ्रष्टाचार उजागर किया है। आप राजस्व विभाग में देख लीजिए, कई पटवारियों पर कार्रवाई हुई है। जब अतिवृष्टि से जो मुआवजा किसानों को दिया गया था उसमें काफ़ी पटवारी लिप्त पाए गए, रिकवरी भी हो रही है उन लोगों से। तो ऐसे आईएएस को तो वही, बल्कि गांव-गांव में बुलाकर उनको सम्मान कर, सम्मान देना चाहिए, सम्मानित करना चाहिए ऐसे अधिकारी को। तो
आम आदमी पार्टी की तरफ से सर क्या संदेश देना चाहते हो ऐसे अधिकारी के लिए?
मैं आम आदमी पार्टी की ओर से ये कहना चाहता हूँ, अगर madhya pradesh में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी तो हम ऐसे ही आईएएस को खोज खोज के हर जिले पर नियुक्त करेंगे। मैं ये कहना चाहूँगा, अगर संजय कुमार जी जिला कलेक्टर को भाजपा के नेता को, नेताओं के द्वारा हटाया गया या उनका कहीं और ट्रांसफ़र किया गया तो क्षेत्र की जनता सड़कों पर आएगी और क्षेत्र की जनता ये समझ जाएगी कि बीजेपी सरकार नहीं चाहती कि हमें योजनाओं का लाभ मिले और ऐसे ईमानदार कलेक्टर के द्वारा हम हमारे क्षेत्र का विकास हो। ये मैसेज बिल्कुल जाएगा और ये मैसेज पूरा फिर बीजेपी सरकार के खिलाफ में रहेगा।